So a very good evening guys, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर चैनल पे नए आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस करना। आपका एक डाउट आ रहा है कि GSTR 2B की रिवाइज कट ऑफ डेट क्या होगी फॉर अप्रैल 21, because R1 की डेट को बढ़ा दिया गया है, IFF की डेट को बढ़ा दिया गया है, तो अगर कोई क्रेडिट 2B में नहीं दिख रहा तो उसको कैसे क्लेम करना है। तो गाइस इसके ऊपर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है, उसका लिंक यहाँ पर लग जाएगा, आप जाके वीडियो देख सकते हो, समझ सकते हो, कोई डाउट होगा तो पूछ लेना। सेकंड, ITR जो फाइनेंशियल ईयर 1920 की असेसमेंट ईयर 2021 की लेट रिटर्न फाइल करनी है या कोई रिवाइज रिटर्न फाइल करनी है, उसका बटन भी इनेबल कर दिया गया है, तो वीडियो यहाँ पे लग जाएगी, आप जाके देख सकते हो। So guys, this is latest update as on 7th May 2021 regarding GST, ITR, TDS due date extension guys. So all stat due dates under GST and income tax by which either tax is to be paid or return has to be filed. Guys please ये जो हम आपके लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बिना आपके सपोर्ट के ये रिक्वेस्ट नहीं मानी जाएगी, तो आपको वीडियो को लाइक करके शेयर करना है ट्विटर पर, तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा। जितनी भी due dates हैं उसको 31 अगस्त तक कर दिया जाए। और वन इंपॉर्टेंट गाइज रिक्वेस्ट की जा रही है, क्योंकि अगर आपने ई कैश लेजर में अगर पैसे ऐड कर भी लिए और 3B को फाइल नहीं किया गया ना, तो माना नहीं जाता कि आपने पेमेंट की है। फॉर एग्जांपल आपका टैक्स बनता है 1 लाख का, आपने इसे ई कैश लेजर में ऐड कर लिया, बट अगर 3B फाइल नहीं की तो नहीं माना जाएगा कि आपने टैक्स की पेमेंट की है। तो यही बोला गया कि आप प्लीज अभी अलाउ कर दो कि चालान जो हम ऐड बनाते हैं और पैसा ऐड करते हैं ई कैश लेजर में, उसी को डॉक्यूमेंट मान लिया जाए पेमेंट का। अगर किसी ने 3B को फाइल नहीं किया GST में, तो उसको प्लीज आप कोई भी पेनल्टीज या लेट फीस मत लगाओ। This will encourage the tax payer to pay tax early and the government too will get the taxes in time. कि अगर हम चालान बना रहे हैं, ई कैश लेजर में पैसा ऐड कर रहे हैं, गवर्नमेंट पोर्टल पर ऐड कर रहे हैं, तो 3B अगर अभी तक फाइल नहीं की तो प्लीज हमें अलाउ कर दिया जाए, हमें कोई भी लेट फीस इंटरेस्ट ना लगाया जाए, क्योंकि अभी हम फाइल नहीं कर पा रहे हैं। सेकंड, अगर हमने कोई परचेस पे अपना आईटीसी पे किया है अपने सप्लायर को, और अगर उसने अभी तक अपनी रिटर्न फाइल नहीं की है, अपनी रिटर्न फाइल नहीं की है, तो इसीलिए हमारे 2B में नहीं दिख रहा, बट हमने ऑलरेडी पे कर दिया है, तो हमें उसका आईटीसी क्लेम करने के लिए अलाउ किया जाए। गाइस आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है, अगर आप सपोर्ट करोगे तो ये सब कुछ माना जाएगा। और आप बोला जा रहा है बैंक्स को कि प्लीज आप हमें अलाउ करो to not to charge any interest on the loan for the period of lockdown and a moratorium 6 महीने का दे दिया जाए to pay the EMI of the loan या squaring up the loan and advances. दूसरा बोला गया कि आप कोरोना लोन दे दो please with limited KYC requirement, particularly those जिनकी टर्नओवर है अप टू रुपीज 10 करोड़, उनको प्लीज कोरोना लोन दिया जाए। ट्रेडर्स को जिनको बाहर कर दिया गया था एमएसएमई की डेफिनेशन से, उनको इंक्लूड कर दो सो that कि उनको भी बेनिफिट मिल जाए। और जो एम्प्लॉइज कवर्ड है ईएसआई में, उनकी सैलरी प्लीज आप ईएसआई के वेलफेयर फंड से निकाल लो, जिसका बैलेंस अभी तक पड़ा हुआ है 60,000 करोड़ रुपए। तो प्लीज गाइस वीडियो को लाइक करके शेयर करना सो that कि आपका सपोर्ट मिले, और आपका सपोर्ट मिलेगा तो सब कुछ पॉसिबल है। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you very much, take care, bye.